Everyone, welcome to our channel JKSSB ADDA 614। ये मेरा यहाँ पे पार्ट टू है, यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस का। ऑलरेडी मैंने एक चैप्टर कंप्लीट कर दिया हुआ, JKSSB JUNIORASSISTANT का profit, sorry ratio and proportion हमने कंप्लीट कर लिया हुआ। तो ये यहाँ पे लेक्चर नंबर टू रहेगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का। पहला लेक्चर जो है वो बिल्कुल बेसिक हमने डिस्कस किया था, ठीक है। जिनके बेसिक क्लियर नहीं है वो पहला लेक्चर जरूर देखें, उसके बाद सेकंड लेक्चर के ऊपर आएँ। इस लेक्चर के अंदर आज हम यहाँ पे दो टाइप्स के क्वेश्चन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। टाइप वन आपको करवा दी थी मैंने फर्स्ट आपके लेक्चर के अंदर। इस टाइप के अंदर यहाँ पे टाइप नंबर टू और यहाँ पे टाइप नंबर थ्री यहाँ पे डिस्कस करेंगे। टू टाइप्स के क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखना और अपने बिल्कुल बेसिक यहाँ पे क्लियर रखना। ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी अदर एग्जाम लाइक JK POLICE के लिए यहाँ पे, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट रहेगी। JKSSB जितने भी एग्जाम हैं उनके लिए जब प्रॉफिट एंड लॉस कहीं भी होगा तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। SSC GD MTS जो भी बच्चा तैयारी कर रहा है उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि SSC GD के अंदर यहाँ JK POLICE के अंदर देखा जाए तो एक से दो क्वेश्चन इसका रहेगा ही रहेगा। अदर आप सोशल मीडिया का ऊपर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम के ऊपर इसका पीडीएफ जो है वो यहाँ पे मिल जाएगा। जो पार्ट वन का जो लेक्चर का है यहाँ पे पीडीएफ है वो यहाँ पे मैं इसको अपलोड कर दूंगा इस चैनल के ऊपर। तो ये चैनल आप ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि इसी चैनल के ऊपर आपको सारी नोटिफिकेशन आएगी, ठीक है। और कोई सोर्स नहीं होगा, व्हाट्सएप ग्रुप नहीं है जहाँ पे आपको नोटिफिकेशन आएगी। तो गाइस इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसे कि हमारा टाइप नंबर टू का आज पहला क्वेश्चन है, the cost price of thirty six books is equal to selling price of thirty books, then find out profit percentage. Profit कितना हुआ मुझे ये बताना मुझे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे बेटा आपको दो चीज़ें याद रखें जब भी मैथमेटिक्स में आता है, बात करते हैं हम ऑफ की और इसकी। जब भी मैथमेटिक्स के अंदर ऑफ आता है कहीं भी तो उसका मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई कर दो, और जब इज आता है तो इज का मतलब होता है यहाँ पे इक्वल्स टू कर दो। बस ये चीज कंडीशन जो है ये याद रखना आपने, ऑफ जहाँ भी आएगा तो वहाँ पे मल्टीप्लाई करना है, इज जहाँ भी आए वहाँ पे इक्वल्स टू करना है यहाँ पे। अब ऐसे ऐसे देखो यहाँ पे क्या लिखा है, कॉस्ट प्राइस ऑफ, ऑफ आ गया यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं कॉस्ट प्राइस को शॉर्ट फॉर्म में सीपी रख सकता हूँ, ऑफ की जगह यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देता हूँ। कितनी बुक्स है यहाँ पे, थर्टी सिक्स बुक्स। आगे क्या बोल रहा है कि ये किसके बराबर है, इज इक्वल्स टू, यहाँ पे इज आ गया तो इक्वल डाल दिया। सेलिंग प्राइस, तो यहाँ पे सेलिंग प्राइस ऑफ लिखा है तो ऑफ यहाँ पे निकाल दूंगा, और कितनी बुक्स हैं, थर्टी बुक्स हैं ये वाले। तो मुझे प्रॉफिट परसेंट निकालना है। बेटा देखो प्रॉफिट परसेंट निकालना है चाहे प्रॉफिट निकालना हो तो प्रॉफिट के लिए आपको एक सीपी चाहिए होता है और एक उसकी क्या वैल्यू चाहिए होती है, एसपी चाहिए होती है। तब आप देख सकते हो कि आपको कितना प्रॉफिट या कितना लॉस हुआ।
तो यहाँ पे आपका मुझे देखो सीपी भी है और एसपी भी है। अब इसका ये मतलब नहीं होता कि सीपी आपकी 36 है और सेलिंग प्राइस आपकी 30 है। अगर ऐसा करोगे तो एक ऑप्शन आपका पक्का यहाँ से निकल जाएगा जो आपका आंसर बनेगा। बट ऐसा नहीं करना हमने, हमें यहाँ पे रेशियो जो चाहिए होती है वो सी पी एस पी या सी पी की चाहिए होती है या सी पी या एस पी की चाहिए होती है। तो देखो बेटा ये यहाँ एस पी यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, ये अब इक्वल्स टू के इधर आएगा तो ये सी पी के नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे न्यू इक्वेशन क्या बनेगी, C P upon S P. ये क्लियर है सभी को? क्योंकि जो चीज़ यहाँ पे मल्टीप्लाई होती है वो चीज़ यहाँ पे डिवाइड हो जाती है, जो चीज़ यहाँ पे डिवाइड होती है वो इधर आके मल्टीप्लाई होती है इक्वल्स टू के अंदर। आगे देखो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा था सीपी के साथ 36, तो यहाँ पे जब इक्वल्स टू के इधर आएगा तो ये 30 के नीचे क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो that is ये कितना हो जाएगा, थर्टी अपॉन थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब आप इसको आराम से काट भी सकते हो, ये तुम्हारा सिक्स से कट जाएगा, सिक्स सिक्स चार थर्टी सिक्स होता है और सिक्स फाइव जा कितना होता है, थर्टी होता है। तो यहाँ पे कितना आंसर आया, C P upon S P आपके पास कितना निकल के आया, फाइव अपॉन सिक्स। अब इसका मतलब है कि सी पी आपकी पाँच है और सेलिंग प्राइस आपका छः है। देख लो कॉस्ट प्राइस, मैंने कोई भी आर्टिकल अपना पाँच रुपये का लिया था, जब मैंने उसको बेचा तो मैंने छः रुपये का बेच दिया। It means मैंने उसको कितना ज़्यादा बेचा, यहाँ पे एक ज़्यादा बेचा, जो एक ज़्यादा आया ये होता है आपका प्रॉफिट। और यहाँ से मुझे क्या निकालना है, प्रॉफिट परसेंट निकालना है। तो प्रॉफिट परसेंट निकालना हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, देखना आपने कितना प्रॉफिट हुआ, आपको वन का प्रॉफिट हुआ। ये प्रॉफिट एंड लॉस हमेशा किसके ऊपर होता है आपको, सीपी के ऊपर, तो डिनोमिनेटर हमेशा मेरा सीपी रहेगा और इंटू फाइव कर देंगे और that is यहाँ पे परसेंटेज लाने के लिए हंड्रेड कर देंगे। तो वन बाय फाइव जब भी आती है तो वन बाय फाइव आपका किसका आंसर होता है भाई, ये होता है ट्वेंटी परसेंट का। वन बाय फाइव होता है वो दैट इज़ ट्वेंटी परसेंट होता है, नहीं तो आप इसको कट भी कर सकते हो, ये फाइव से ट्वेंटी टाइम ही कटेगा। तो option number A is the correct answer. इतना सा आपको पता चल गया होगा, ठीक है। बट ये वाला, ये खाली जो जितना ये वाला स्टेप किया ना आपको, ये मैंने खाली आपको समझाने के लिए किया है, ठीक है। अगर इस क्वेश्चन को हम करते हैं तो हम क्या करते हैं, जैसे ये ऊपर से क्वेश्चन लिखा है कॉस्ट प्राइस और thirty six books is equal to selling price of thirty books. अब बेटा ये देखो इक्वालिटी शो हो रही है, इक्वालिटी में क्या होता है कि जो चीज़ ये वाली होती है ना, ये वाला उल्टा ये बन जाता है और ये ये वाला है ये उल्टा ये बन जाएगा। मतलब कॉस्ट प्राइस आपकी थर्टी बन जाएगी और सेलिंग प्राइस आपकी थर्टी सिक्स बन जाएगी। डायरेक्ट करना है तो cost price of thirty six books is equal to selling price of thirty books, that is cost price हो जाएगी थर्टी और सेलिंग प्राइस हो जाएगी थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे देखो तीस रुपये की चीज़ थी, जहाँ से अब इसको एनालाइज करो, कॉस्ट प्राइस थर्टी है तो यहाँ पे तीस रुपये की मेरी अपनी कोई चीज़ आई थी जो मैंने ली थी, जब मैंने उसको बेचा मैंने उसको छत्तीस रुपये में बेच दिया, छत्तीस रुपये में बेच दिया। तो आप बोलोगे सर मुझे प्रॉफिट हुआ, कितने का प्रॉफिट हुआ मुझे, आप बोलोगे सर छः का प्रॉफिट हुआ मुझे। ये छः का जो मुझे प्रॉफिट हो रहा है ये किसके ऊपर हो रहा है, आपने बोला सर मुझे सीपी के ऊपर हो रहा है। तो सीपी कितना है यहाँ पे, सीपी है यहाँ पे थर्टी, तो नीचे आ जाएगा यहाँ पे थर्टी और इंटू यहाँ पे परसेंटेज लानी है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा।
ये सिक्स से आपका फाइव टाइम कट जाएगा, सिक्स फाइव जो थर्टी होता है, और जब आपका ये वन बाय फाइव बचा तो वन बाय फाइव कितना होता है आपका बेटा, ट्वेंटी परसेंट होता है। ठीक है, I hope कि इतना आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ पे टाइप नंबर टू का ही उठाया हुआ है। यहाँ पे बोल रहा cost price of fifteen article, cost price of fifteen article which is same as selling price of ten article. तो यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया है कि डायरेक्ट करना है कि कॉस्ट प्राइस आपकी टेन है और सेलिंग प्राइस आपकी फिफ्टीन है। जब भी मल्टीप्लाई हो यहाँ पे, ये नहीं है कि cost price plus fifteen which is equals to selling price plus ten, तो आप बोल दोगे सर कॉस्ट प्राइस टेन है और सेलिंग प्राइस फिफ्टीन है, ऐसा नहीं करना, ठीक है, तब आप में नहीं होगा। ये तभी होगा जब आपके बीच में मल्टीप्लाई हो यहाँ पे, तब आपकी यहाँ पे कंडीशन ये वाली बन जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस टेन है और सेलिंग प्राइस फिफ्टीन है। दस रुपये की मेरी कोई अपनी चीज़ थी जो मैंने ली थी, मैंने उसको बेच दिया, पंद्रह रुपये में बेच दिया। आप देख सकते हो कॉस्ट प्राइस यहाँ पे मेरी कितनी होगी, यहाँ पे कॉस्ट प्राइस मेरी होगी यहाँ पे टेन और सेलिंग प्राइस यहाँ पे मेरी होगी यहाँ पे फिफ्टीन। अब आप देख सकते हो दस रुपये की मेरी कोई चीज़ थी, पंद्रह रुपये की बेच दी, तो आप बोलोगे सर मुझे पाँच परसेंट, पाँच का मुझे प्रॉफिट हुआ। ये पाँच का जो प्रॉफिट हुआ ये किसके ऊपर हुआ, ये आपको पाँच का प्रॉफिट हुआ सीपी के ऊपर इंटू यहाँ पे अपॉन में टेन इंटू हंड्रेड, क्योंकि ये प्रॉफिट एंड लॉस होता है वो मुझे किसके ऊपर होता है, सीपी के ऊपर होता है। ये पाँच का मुझे प्रॉफिट हुआ था, ये किसके ऊपर हुआ, सीपी के ऊपर। सीपी की वैल्यू कितनी है, टेन है, और इंटू यहाँ पे हंड्रेड। तो ये जीरो से ये जीरो काट दो तो फाइव इंटू टेन कितना हो जाएगा ये, that is fifty percent. तो फिफ्टी परसेंट मुझे यहाँ पे प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे option number C is the correct answer. इतना आपको क्लियर हो गया है तो प्लीज़ यहाँ पे कमेंट बॉक्स के अंदर यस यस बोल देना। उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड भी यहाँ पे टाइप टू से ही उठाया गया हुआ है। यहाँ पे इसको टाइप वन या टाइप टू ही ले सकते हो, जहाँ पे आप रेशियो आती है तो वहाँ पे टाइप वन या टाइप टू का ही चलेगा। बोल रहा है if selling price of an article is, जहाँ पे मैंने बोला बेटा इज आता तो उसका मतलब क्या होता है, equals to. Selling price of an article, मुझे कोई आर्टिकल नहीं पता बट सेलिंग प्राइस है कोई भी आर्टिकल का, is equals to वो कितना है, eight upon five time of its cost price. Eight upon five times of आया है तो ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई किसका, कॉस्ट प्राइस का। तो find the profit percent. Profit percent के लिए एक आपको एसपी चाहिए होता है और एक आपको सीपी चाहिए होता है। ठीक है, देखो ये सीपी यहाँ पे है तो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, जब इक्वल्स टू के इधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो न्यू इक्वेशन क्या बनेगी, selling price upon cost price which is equals to eight upon five. अब इसका क्या मतलब है, यहाँ पे सीपी आपकी पाँच है और एसपी आपका एट है, ऐसे बना सकते हो, नहीं तो आप सिंपल करने के लिए रेशो में यहाँ पे और यहाँ पे एसपी रख लो, सीपी आपकी पाँच है और सेलिंग प्राइस आपका एट है यहाँ पे। अब आप देख सकते हो आपकी कोई भी कॉस्ट यहाँ पे रही आर्टिकल की वो पाँच रुपये थी, जब आपने उसको बेचा आपने उसको आठ रुपये में बेच दिया, तो आप बोलोगे सर मैंने यहाँ पे प्रॉफिट के ऊपर बेचा है, कितना प्रॉफिट बेचा, कितना ज़्यादा बेच दिया आपने अपनी कॉस्ट प्राइस से, आपने बोला सर मैंने तीन बेच दिया, तो मुझे अब प्रॉफिट परसेंट निकालना है, तो प्रॉफिट परसेंट निकालना है तो प्रॉफिट परसेंट का फार्मूला मैं यहाँ पे रख सकता हूँ, profit upon C P into hundred, क्योंकि ये जो प्रॉफिट है ये आपको किसके ऊपर होता है, सीपी के ऊपर। प्रॉफिट कितना हुआ आपको, तीन का आपको प्रॉफिट हुआ मेरे प्यारे बच्चों। और यहाँ पे किसके ऊपर प्रॉफिट हुआ, ये कॉस्ट प्राइस के ऊपर ही प्रॉफिट लॉस होता है। मैंने आपको बताया है कि डिनोमिनेटर के अंदर ही आपको प्रॉफिट या लॉस होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे कॉस्ट प्राइस जो है वो कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। और यहाँ पे परसेंटेज लाने के लिए हमने क्या किससे मल्टीप्लाई कर दी, सौ के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। ये पाँच से तुम्हारा कितना कटेगा, पाँच से तुम्हारा बीस टाइम कट जाएगा, और तीन इंटू बीस करोगे तो आपका, आपका आंसर आ जाएगा सिक्सटी परसेंट। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो गया, सही आंसर हो गया। तो इतना आपको क्लियर हो गया होगा यहाँ तक, तीन क्वेश्चन जो हमने टाइप टू के किए हैं ये आपको क्लियर हो गए होंगे। अब चलते हैं अगली टाइप के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है टाइप नंबर थ्री का। यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन के अंदर आपको डबल परसेंटेज दिया होता है, ठीक है। पहले ये बोला जाता है कि a person gets five percent loss by selling a watch for rupees one one four zero. बोलता है एक पर्सन ने जब वॉच सेल करी है तो उसको यहाँ पे पाँच परसेंट का लॉस हो जाता है और वो सेलिंग प्राइस कितनी दे के रखा है, वन वन फोर जीरो। तो यहाँ पे जो चीज़ें आपको दी होती है वो चीज़ें आपने रखनी है अपने माइंड के अंदर। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेलिंग प्राइस दिया हूँ मुझे यहाँ पे वन वन फोर जीरो दिया हुआ, और बोलता है एक पर्सन को कितना लॉस हो गया यहाँ पे, पाँच परसेंट का लॉस हो गया। तो बेटा यहाँ पे मुझे इसकी कॉस्ट प्राइस निकल जाएगी, इस वॉच की कॉस्ट प्राइस कितनी थी उस पर्सन की, अपनी सेलिंग प्राइस है, लॉस परसेंट भी है, तो यहाँ पे आप इसका फार्मूला निकाल सकते हो। यहाँ पे सीपी का, सीपी का फार्मूला लगा के यहाँ पे आप अपनी सीपी की वैल्यू निकाल दोगे, ठीक है। फिर अगले अंदर क्वेश्चन के अंदर क्या बोला जाता है कि at what price should the watch be sold to earn five percent profit. अब बोल रहा कि अब वो कितने रुपए की वॉच बेचे कि उसको पाँच परसेंट प्रॉफिट हो जाए, मतलब कितने रुपए की बेचे, मतलब क्या निकालना है तुमने, सेलिंग प्राइस निकालना है। सेकंड इक्वेशन के अंदर सेलिंग प्राइस निकालना है, तुम्हें प्रॉफिट दिया हो कि कितना होना चाहिए उसको, पाँच परसेंट होना चाहिए। तो ये जो कॉस्ट प्राइस अगर पता होगी तुम्हें, कॉस्ट प्राइस पता होगी तो ही सेलिंग प्राइस निकाल पाओगे ना। अगर आपको कॉस्ट प्राइस ही नहीं पता होगी तो क्या सेलिंग प्राइस आप निकाल सकते हो मेरे प्यारे बच्चों? नहीं निकाल सकते आप, ठीक है। मेरे पास सिर्फ प्रॉफिट परसेंट होने से मतलब कॉस्ट सेलिंग प्राइस नहीं निकल सकती है, उसके लिए कॉस्ट प्राइस चाहिए। तो वो जो कॉस्ट प्राइस है वो बेटा यहाँ से आपकी निकल जाएगी, ये कॉस्ट प्राइस निकल जाएगी कि उस दुकानदार को अपनी कितनी कॉस्ट पड़ी थी, ठीक है। फिर उसको अगर वो पाँच परसेंट प्रॉफिट के ऊपर बेचता तो मैं सेलिंग प्राइस आराम से निकाल देता हूँ। तो पहली कंडीशन है तो हमें कॉस्ट प्राइस निकालना पड़ेगी पहले। तो कॉस्ट प्राइस के पास आपके पास देखो सेलिंग प्राइस भी है लॉस भी है, तो कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा, ठीक है। ये फार्मूला लगा के आप दोनों तरह से इक्वेट करके इसको निकाल सकते हो। बट बेटा फार्मूला नहीं पढ़ना हमने, हमने देखा है कंसेप्ट अपना देखा है यहाँ पे, ठीक है। देख लो भाई, इसको मैं एक मेथड से ये सॉल्व करता हूँ, एक मेथड से और निकाल सकता हूँ, तीन टाइप से ये क्वेश्चन निकल सकता है, फार्मूला और मेथड वन हमारा और मेथड टू भी हमारा।
पहले तो इसको परसेंटेज से ही निकालते हैं, बोलता है कि पाँच परसेंट लॉस हो रहा है एक आदमी को, पाँच परसेंट का यहाँ पे लॉस हो रहा है, तो पाँच परसेंट की वैल्यू होती है वन बाई ट्वेंटी, नहीं तो निकालते के देते हैं फाइव अपॉन हंड्रेड, ये परसेंटेज हटाया तो डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ये आपका पाँच से कट जाएगा, ये पाँच से आपका कितना कटेगा, वन अपॉन ट्वेंटी आ गया। अब आपको पता है ये नीचे जो है ये क्या होती है बेटा, ये होती है कॉस्ट प्राइस, ये ऊपर है ये लॉस हो रहा है इस बार, ये बता रहा है लॉस। देखो बीस की अपनी कोई चीज़ थी, जब बेची एक रुपये की यहाँ पे लॉस बेच दी, तो यहाँ पे सेलिंग प्राइस कितना हो गया, यहाँ पे सेलिंग प्राइस हो गया बेटा यहाँ पे हमारा नाइनटीन हो गया। और क्वेश्चन के अंदर क्या बोल रहा है कि लॉस होने के बाद वो कितने की बेच रहा है, वन वन फोर जीरो की बेच रहा है मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे हमने कितने की बेची है, नाइनटीन की बेची है, और क्वेश्चन के अंदर वो कितने की बेच रहा है, वन वन नाइन फोर की। तो यहाँ पे हमारा एस पी नाइनटीन यूनिट है, हमारा एस पी नाइनटीन यूनिट है, और नाइनटीन यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन के अंदर कितनी दे के रखा है, वन वन फोर जीरो। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे नौ के टेबल के अंदर लास्ट में चार आना चाहिए, तो नौ के टेबल क्या कितना टेबल पढ़ूँ कि यहाँ पे लास्ट में चार आ जाए यूनिट डिजिट, तो सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करूँ, सिक्स इंटू नाइन होता है फिफ्टी फोर, तो फोर आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे पूरा पूरा बेटा ये देख लें काट के, ये पूरा सिक्सटी टाइम कट जाएगा तुम्हारा, ठीक है। उन्नीस इंटू छः करोगे तो मेरे प्यारे बच्चों एक सौ चौदह होता है, ये ज़ीरो या वो यहाँ पे ऊपर लगा दिया। तो मेरे प्यारे बच्चों एक यूनिट की हमारी वैल्यू कितनी आई है, एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास आ गई है साठ आ गई है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे हमने कॉस्ट प्राइस निकालनी है, तो कॉस्ट प्राइस कितनी है यहाँ पे देखो, कॉस्ट प्राइस है बीस है, तो यहाँ पे एक यूनिट की वैल्यू यहाँ पे साठ है, तो बीस की मल्टीप्लाई कर दो दोनों साइड, तो आपकी मेरे प्यारे बच्चों कितनी हो जाएगी ये, ये बीस यूनिट की वैल्यू जो है ना वो आपके पास हो जाएगी यहाँ पे बारह सौ रुपये। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे कॉस्ट प्राइस अब मेरे पास निकल चुकी है कितनी, बारह सौ मेरी कॉस्ट प्राइस आ चुकी है यहाँ पे, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे इतना क्लियर है। फिर इसके बाद यहाँ पे देखो अगला क्वेश्चन भी यहाँ पे ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन खत्म। आगे बोला कि कॉस्ट प्राइस बारह सौ दी है, प्रॉफिट आपको पाँच परसेंट हुआ, सेलिंग प्राइस निकाल दो। तो इसके लिए भी मैं क्या करूँगा कि प्रॉफिट देखूँ मुझे कितना हुआ, प्रॉफिट हुआ पाँच परसेंट का, that is one by twenty का हुआ यहाँ पे मुझे पाँच परसेंट की वैल्यू वन बाई ट्वेंटी होती है। ये नीचे आपकी होती है कॉस्ट प्राइस होती है, ये ऊपर होता है कि आपको कितना है, ये आपको प्रॉफिट हो रहा है इस बार यहाँ पे, तो कितने की चीज़ बेच दी होगी बेटा उसने, बेटा उसने यहाँ पे इक्कीस रुपये की चीज़ बेच दी होगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख लो आपको पैसे किसके दिए हुए हैं, कॉस्ट प्राइस के दिए हुए हैं, तो मुझे बेटा रेशियो भी किसकी लेनी पड़ेगी, कॉस्ट प्राइस की। हमारी कॉस्ट प्राइस है ट्वेंटी और उनकी कॉस्ट प्राइस है कितनी बेटा, बारह सौ। ये तुम्हारा ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, तो ये तुम्हारा एक यूनिट की वैल्यू जो है वो निकल जाएगी तुम्हारी साठ मेरे प्यारे बेटा, ठीक है। और बेटा यहाँ पे एक यूनिट की जब वैल्यू निकल जाती तो पूछा क्या एसपी है, तो एसपी के पास कितने यूनिट है, ट्वेंटी वन है, तो इंटू ट्वेंटी वन कर दो और इंटू ट्वेंटी वन कर दो यहाँ पे, तो ये तुम्हारा कितना आ जाएगा, ज़ीरो छः एक छः छः दो बारह, तो बारह सौ साठ आंसर हो जाएगा।
21 यूनिट की वैल्यू आपके पास कितनी आई है? 1260। तो option number C is the correct answer हो जाएगा मेरे प्यारे बेटा। ठीक है, ये इतना मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे समझ आ गया कि 1260 कैसे आया। ये मेथड नंबर वन था यहाँ पे। ठीक है, अब मेथड नंबर टू है तो वो ध्यान से समझना, आगे जितने भी क्वेश्चन है वो मेथड नंबर टू से ही निकालूँगा। ये भी थोड़ा लेंथी प्रोसेस हो जाता है यहाँ पे। अगर इसको यहाँ पे थोड़ा सा निकाल देते हैं तो देखो ये कितना 1200 यूनिट है। ठीक है, यहाँ पे कॉस्ट प्राइस मेरी 1200 आ गई है। तो यहाँ पे बोल रहा है at what price should the watch be sold to earn five percent profit, पाँच परसेंट प्रॉफिट के ऊपर बेचता। तो मेरे प्यारे बेटा यहाँ पे देखो अगर आपकी हंड्रेड कॉस्ट प्राइस है, मिनिमम हम हंड्रेड ही लेके चलते हैं क्योंकि नंबर अपने आप का हंड्रेड परसेंट होता है, इसलिए हम कॉस्ट प्राइस यहाँ पे कुछ भी हमसे पूछा वो हम क्या लेते चलते हैं हंड्रेड। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस आपको पता है नीचे ही रहती है, ये नीचे ही रहेगी हमेशा। तो यहाँ पे हंड्रेड कॉस्ट प्राइस होगी तो पाँच परसेंट प्रॉफिट के ऊपर बेचना है। तो यहाँ पे देखो हंड्रेड पहले थी, पाँच परसेंट प्रॉफिट हुआ तो मैंने कितने की बेच दी बेटा मेरे प्यारे बच्चों, मैंने एक सौ पाँच रुपये की यहाँ पे बेच दी यहाँ पे। ठीक है, बट यहाँ पे बोल रहा कि मैंने कितने की बेची, मेरी अपनी कॉस्ट कितनी थी, बारह सौ की थी। अभी तक यहाँ पे मेरे पास कितनी है, सौ है यहाँ पे, ये सौ है, इधर मुझे बारह सौ बनाना है तो सॉरी इधर मुझे बारह सौ बनाना है तो इंटू में बारह यहाँ पे कर दूंगा। अगर बारह से नीचे किया है मल्टीप्लाई तो बारह से ऊपर भी करना पड़ेगा मल्टीप्लाई। तो ये आपकी बारह सौ कॉस्ट प्राइस होगी, डन हो गया यहाँ पे बारह सौ कॉस्ट प्राइस होगी तो यहाँ पे ये बारह सौ साठ आपका एसपी भी हो गया। तो बारह सौ साठ की चीज़ बेची होगी, ये डायरेक्ट आप निकाल सकते हो, इतना सा निकाल के आप ये वाला मेथड लगा सकते हो, तो यहाँ से भी आपका निकल जाएगा। बट नेक्स्ट जो मेथड है मेथड नंबर टू, ये है ज़बरदस्त मेथड। ठीक है, यह है ज़बरदस्त मेथड, ट्रिक है यहाँ पे, ये अच्छी वाली होगी। यहाँ पे बोल रहा कि आपके पास अगर कोई भी आर्टिकल है जो प्रॉफिट हो रहा है लॉस हो रहा है, वो सीपी के ऊपर ही हो, सीपी के ऊपर ही होता है मेरे प्यारे बच्चों। पहली बार लॉस हो रहा है, दूसरी बार यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। तो ये प्रॉफिट एंड लॉस किसके ऊपर हो रहा होगा बेटा, कॉस्ट प्राइस के ऊपर। तो आप कॉस्ट प्राइस को बेटा यहाँ पे हंड्रेड ले लो, कॉस्ट प्राइस ही यहाँ पे हंड्रेड ले लो। मेरे पास सीपी यहाँ पे हंड्रेड आ चुकी है यहाँ पे। अब पहली बार बोल रहा कि पहली बार आर्टिकल बेचा पाँच परसेंट लॉस के ऊपर, तो सौ है तो सौ का यहाँ पे पाँच परसेंट लॉस हो रहा है। लॉस कितना हुआ यहाँ पे, फाइव परसेंट। तो बेटा मेरे प्यारे बच्चों उसने कितने की चीज़ बेच दी होगी, नाइन्टी फाइव की चीज़ बेची है। लॉस हो रहा है ना, पाँच कम हो गया, तो नाइन्टी फाइव की उसने चीज़ क्या कर दी होगी, बेच दी होगी सेलिंग प्राइस। अब बोल रहा है कि उसको अब पाँच परसेंट प्रॉफिट के ऊपर भी बेचना है, तो पाँच परसेंट प्रॉफिट हो या प्रॉफिट परसेंट है लॉस परसेंट है वो सीपी के ऊपर ही होगा। अब अगली बार पाँच परसेंट प्रॉफिट हो रहा है तो ये प्रॉफिट भी आपका सीपी के ऊपर ही होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे पहले सौ रुपये की कोई कॉस्ट प्राइस है, आज उसको यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है पाँच परसेंट, तो वो चीज़ कितने की बेच देगा, आप बोलोगे सर वो एक सौ पाँच रुपये की यहाँ पे चीज़ सेल कर देगा।
वो एक सौ पाँच रुपये की यहाँ पे सेल, सेल कर रहा था। जब वो पहली सेलिंग प्राइस 95 थी तब वो आर्टिकल 1140 का बेच रहा था। तो इसकी जो 95 की वैल्यू है ये कितनी देके रखी है क्वेश्चन के अंदर, 1140 देके रखी है। मतलब 95 यूनिट की वैल्यू आपके पास 114 देके रखा हुआ, तो यहाँ पे एक यूनिट की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी, 1140 अपॉन में 95 हो जाएगी मेरे प्यारे बच्चों। और आपको निकालना क्या है, सेलिंग प्राइस निकालना है जब वो 105 की बेचेगा, ठीक है। इसका सेलिंग प्राइस निकालना है जब 105 5% प्रॉफिट के ऊपर बेचा तो कितने की बेची, 105 की बेची। एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है यहाँ पे 1140, अपॉन में यहाँ पे 95, और यहाँ पे 105 की कितनी हो जाएगी, 105 की यहाँ पे दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दो, 1140 अपॉन में यहाँ पे 95 और इंटू यहाँ पे 105। तो बेटा यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये कट जाएगा तुम्हारा, ये 5 से कट जाएगा, ये 5 2 10, ये 5 1, यहाँ पे 5, ये 5 से आपका 19 टाइम कट जाएगा। 5 इंटू उन्नीस करोगे तो 95 होते हैं, ये 19 से आपका कितना टाइम कट जाएगा, 60 टाइम कट जाएगा। तो जब आप 60 इंटू इक्कीस करोगे तो आपका आंसर बेटा कितना आएगा, 1260 आंसर आ जाएगा। तो 1260 रुपये की वो आर्टिकल बेच देगा। इतना आपको क्लियर हो गया, ये आपको यहाँ पे अभी समझ कम ही आएगा मेरे प्यारे बच्चों, तभी मैंने इसके ऊपर ही टाइप 3 के ऊपर ही यहाँ पे 3 से 4 क्वेश्चन लिए हुए हैं और एक क्वेश्चन आपसे निकालूंगा होमवर्क के लिए, तो वो आपको प्रैक्टिस करनी है अच्छी तरह से। इतना आपको अच्छा लगा होगा। मेथड नंबर आप ये भी कर सकते हो, ये वाला ये भी आप कर सकते हो, तो ये वाला करोगे तो ये आपके लिए बेस्ट है मेथड, ठीक है। ये आप कर सकते हो फार्मूला बेस्ड, जब आपको फार्मूला याद है तो फार्मूला लगा के भी आप निकाल सकते हो मेरे प्यारे बच्चों। तो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के ऊपर, your type third का यहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, if a man lost 4% by selling oranges at the rate of 12 a rupee, then how many a rupee must he sell them to gain 44%। ठीक है, तो यहाँ पे बोल रहा है एक रुपए के वो 12 ऑरेंजेस यहाँ पे बेच रहा है बेटा। एक बार फिर से मैं ये क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ। If a man lost 4%, एक आदमी को 4% का लॉस हो जाता है, कब होता है, by selling oranges at the rate of 12, 12 orange बेच रहा है एक रुपए के, ठीक है। ए रुपये का मतलब होता है कि एक रुपए के वो 12 संतरे बेच रहा है यहाँ पे, ठीक है, ये इसका मतलब है यहाँ पे। तो आगे क्या बोला जाता है, at how many a rupee must he sell to gain 44%। अब वो संतरे कितने रुपए, एक रुपए के बेच दे कि उसको 44% यहाँ पे क्या हो जाए, गेन हो जाए। तो बेटा जब भी ये फ्रूट फ्रूट वाले क्वेश्चन आते हैं इसमें कुछ नहीं करना होता, इसमें हमने हमारा देखना होता है सेलिंग प्राइस क्या दिया हुआ, यहाँ पे साइड में रखना है। यहाँ पे selling price of 12 oranges which is equals to कितनी है, 1 है। सेलिंग प्राइस ऑफ यहाँ पे 12 ऑरेंज कितने हैं, एक है। तो मैं यहाँ पे सेलिंग प्राइस ऑफ एक ऑरेंज निकाल लेता हूँ। एक ऑरेंज कितने का बढ़ जाएगा, एक बटा बारह का पड़ जाएगा। खाली ये जो 12 है वो इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पे डिवाइडेड बाई 12 हो जाएगा। तो यहाँ पे ये वन ऑरेंज आपको कितने, कितने का पड़ रहा है, वन ऑरेंज कितने का पड़ रहा है आपको, वन अपॉइंट ट्वेल्व रुपीज़ का पड़ रहा है, ये याद रखना, ठीक है। अब इसका मतलब देखो ये वन बाई ट्वेल्व का, तो इसका मतलब है एक रुपये के मेरे 12 संतरे ले रहा हूँ। यहाँ पे एक ये वन बाई ट्वेल्व का मतलब होता है वन रुपीज़ के मैं 12 संतरे ले रहा हूँ, क्योंकि जो रुपीस है वो ऊपर आते हैं और जो आर्टिकल होते हैं वो नीचे होते हैं, हमेशा याद रखना। रुपीस ऊपर होता है और आर्टिकल नीचे होता है। ऐसे ही हमें बताना है कि एक रुपये के वो कितने बेचेगा कि उसको 44% का गेन हो जाए। तो मैंने आपको बोला कि आपने एक वैल्यू लेनी है, आपने हंड्रेड, हंड्रेड आपके पास क्या है, एक वैल्यू है, सीपी रहेगा ना, पहले कॉस्ट प्राइस है, प्रॉफिट लॉस, प्रॉफिट लॉस हो रहा है यहाँ पे। तो 100 आपके पास सीपी है, तो पहली बार जब आर्टिकल बेचा गया तो उसको 4% का क्या हो गया यहाँ पे बेटा, लॉस हो गया। 4% का लॉस हुआ तो कितने का बेचा होगा उसने, 96 रुपीज़ का यहाँ पे बेच दिया आर्टिकल, ठीक है, 96 का बेचा। फिर बोलता कि अगली बार उसको क्या हो रहा है यहाँ पे, या सॉरी यहाँ पे ही निकाल लेते हैं, ये एस पी वन है ना, तो बोल रहा है 96 का बेचा, बट यहाँ पे एक संतरा कितने का बेच रहा है वो, एक बटा बारह का बेच रहा है ना, तो यहाँ पे हमारा एस पी कितना है, एक ऑरेंज का वन बाई ट्वेल्व और उनका कितना है 96% है। तो 96 की ये वैल्यू यहाँ पे कितनी आ जाएगी, वन अपॉइंट ट्वेल्व आ जाएगी। तो यहाँ पे 96 की वैल्यू वन अपॉइंट ट्वेल्व है, तो एक यूनिट की यहाँ पे वैल्यू निकाल लेते हैं, वो कितनी आ जाएगी वन अपॉइंट ट्वेल्व, और यहाँ पे ये वाला 96 है वो इधर के मल्टीप्लाई था, इधर के डिवाइड हो जाएगा, तो इंटू नाइन्टी सिक्स। तो एक यूनिट की वैल्यू यहाँ पे कितनी आई, one upon twelve into ninety six आ गई यहाँ पे, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, how many a rupee must he sell to gain 44%, ठीक है, 44% रुपये में कितना बेच देगा। तो यहाँ पे 100% सीपी थी तो 44% उसको यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे देख लो कितने की बेची होगी, 144 की बेची होगी। और यही आपसे पूछ रहा है कि जब 144 की बेचे तो देखो आपको कितने संतरे बेच पाएगा। तो 144 है तो दोनों साइड 144 की मल्टीप्लाई ही होगी यहाँ पे। तो ये बारह इंटू छियानवे और यहाँ पे इंटू वन हंड्रेड फोर्टी फोर हुआ होगा। ये 144, ये 144 कैंसिल होके फिर आपका एक यूनिट निकल जाता है। तो अब आप देख सकते हो, इसको काट सकते हो आराम से। ये 4 से काटो, 4 3 12, ये 4 3 12 और छः चौका चौबीस हो जाता है। ये 3 से तुम्हारा कितना टाइम कट जाता है, ये 3 1 3 3 2 ये तो 12, तो बारह पॉइंट छियानवे है, तो बारह एक बारह, बारह आठ से छियानवे। तो जब मैं 144 की जब कोई चीज़ बेच रहा था 44% के ऊपर, यहाँ पे प्रॉफिट के ऊपर, तो यहाँ पे मेरा आंसर कितना है वन बाई एट। और अभी आपको मैंने बताया था कि ये होते हैं ऊपर रुपीस, ठीक है, और ये नीचे होते हैं आर्टिकल।
ठीक है, और आपसे यही पूछा था। अब देखो एक, एक रुपए के मैं कितने संतरे बेच रहा हूँ, आठ बेच रहा हूँ। कब? जब मुझे वन फोर्टी फोर परसेंट, जब मुझे फोर्टी फोर परसेंट का प्रॉफिट हुआ तो एक रुपये के मैं आठ संतरे बेच रहा हूँ। ये यहाँ पे आ गया how many a rupee must he sell to gain forty four percent. तो कितने उसको संतरे बेचने पड़े, एक रुपये के आठ संतरे उसको बेचने पड़े एक रुपये के। तो आंसर कितना हो जाएगा बेटा, बी आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था क्योंकि ये SSC जीडी के अंदर ये पूछा गया हुआ क्वेश्चन है, यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसलिए मैंने ये उठाया हुआ है यहाँ पे। अगर आपको एक और मेथड से आपको निकालना है तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको और मेथड में आपको नहीं ऐसे घुमाना चाहता हूँ, क्योंकि एक मेथड जब आप ये वाला सीख लोगे तो इसी से आराम से सारे क्वेश्चन यहाँ पे हमारे निकल जाएंगे। ठीक है, ये थोड़ा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था इसलिए मैंने यहाँ पे उठा लिया था, क्योंकि SSC के अंदर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एप्पल ऑरेंजेस वाले ये क्वेश्चन आते ही आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर इसको मैं और मेथड से करना चाहता हूँ तो मैं कर सकता हूँ, बट वो आपके लिए हैवी मेथड बन जाएंगे। मतलब एक आदमी को चार परसेंट का लॉस हुआ है तो सौ में से चार गए तो तुम्हारा कितना बचा, छियानवे की उसने बेच दी, छियानवे परसेंट के ऊपर बेच दी। तो बोला कितने ऑरेंज बेचे उसने, बारह ऑरेंजेस यहाँ पे बेच दिए हुआ। तो बोला कि अब यहाँ पे फोर्टी फोर परसेंट प्रॉफिट के ऊपर बेचना चाहता है, पहले आर्टिकल सौ का था तो जब फोर्टी फोर परसेंट के ऊपर बेचना चाहता है तो अब कितना हो जाएगा, कितने की बेचेगा वो, वन फोर्टी फोर परसेंट के ऊपर कितने की ये चीज़ बेचेगा। तो जब भी ऐसे आता है तो हम कुछ नहीं करते हैं, हम ये जो है ना ऊपर वाली ये परसेंटेज है इनका हम कंपैरिजन कर लेते हैं। ये आ जाएगा नाइन्टी सिक्स अपॉन में वन फोर्टी फोर और कितने ऑरेंज है, बारह ऑरेंज है, तो इंटू यहाँ पे बारह कर देते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये आपका पूरा वो सेम कटेगा, ये आपका तीन टाइम कट जाएगा चार से, ये चार से छत्तीस टाइम कट जाएगा, और ये तीन से तुम्हारा कितना टाइम कटेगा, तीन से तुम्हारा ये कट जाएगा बारह टाइम, और बारह एक बारह और बारह आठ से छत्तीस और बारह आठ से छियानवे होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कितने ऑरेंज आए, यहाँ पे आठ आए, तो एक सौ चौतालीस के ऊपर कितने बेचे उसने, एक सौ चौतालीस के ऊपर यहाँ पे उसने यहाँ पे एट ऑरेंजेस बेच दिए। बस ये क्वेश्चन था, बस इतना सा क्वेश्चन है यहाँ पे। खाली क्या कंसेप्ट है कि जहाँ पे कुछ नहीं पूछा, को प्रॉफिट दिया है, लॉस दिया है, तो वहाँ पे आपको सीपी सौ लेने पड़ेगी, क्योंकि जो एक बार प्रॉफिट होता है वो सीपी के ऊपर होता है, दूसरी बार लॉस होगा वो भी सीपी के ऊपर ही होगा यहाँ पे। ठीक है, इतना समझ आया तो मैं आगे चलता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे मैं सिर्फ ये पढ़ाता हूँ ना, वो मैं सिर्फ टाइप वाइज क्वेश्चन पढ़ाता हूँ और अदर कोई सोर्स नहीं आपको दूंगा, सिर्फ टाइप वाइज बताऊंगा कि सिर्फ टाइप्स जब आपको माइंड में होंगी तब आपको यहाँ पे क्वेश्चन समझ आएंगे। अगर आपको टाइप वाइज नहीं पता, बुक पकड़ लोगे कोई अरिहंत की, विशाल की, तो वहाँ पे टाइप वाइज क्वेश्चन नहीं होते हैं, एक क्वेश्चन कोई और निकलता है, दूसरा क्वेश्चन कोई और निकलता है, तो बच्चे पागल हो जाते हैं। तो यहाँ पे बच्चों को अगर टाइप पता हो तो आराम से क्वेश्चन आप निकाल सकते हो। तो मेरा ये पढ़ाने का जो तरीका है वो मैं टाइप वाइज ही पढ़ाता हूँ हर बार, तो ये आपको पता भी होगा यहाँ पे। तो वो अगला क्वेश्चन भी हमारा टाइप नंबर थ्री के ऊपर ही है। बोलता on selling article for rupees six hundred fifty one, मैंने एक आर्टिकल बेचा सिक्स हंड्रेड फिफ्टी वन का, तो मुझे लॉस हो गया सेवन परसेंट का। बोलता find the selling price on which there is a gain of seven percent.
अब मुझे सेलिंग प्राइस निकाल दो कि मुझे सात परसेंट का प्रॉफिट हो जाए। सात परसेंट के प्रॉफिट के ऊपर कितना मैंने प्राइस को बेचा होगा यहाँ पे। तो बेटा यहाँ पे वही सौ का लेट कर लो, हंड्रेड की मेरी कोई यहाँ पे सीपी है यहाँ पे, तो जब मैंने उसको पहली बार बेचा तो मुझे सात परसेंट का लॉस हो गया। पहली बार बेचा तो कितना हुआ, सेवन परसेंट का यहाँ पे लॉस हो गया। तो हंड्रेड का सेवन परसेंट निकाला तो यहाँ पे कितना कम हो जाएगा ये, यहाँ पे मैंने बेच दिया होगा नाइन्टी थ्री रुपीज़ के अंदर यहाँ पे बेच दिया होगा सेलिंग प्राइस। ठीक है, यहाँ पे मैं 93 का बेच रहा हूँ। क्वेश्चन के अंदर क्या बोल रहा है कि जब आपको सात परसेंट का लॉस हुआ था तो कितने का बेच दिया आपने, 651 का बेच दिया। यहाँ पे जब सेवन परसेंट यहाँ पे लॉस हुआ तो मैंने 93 का बेचा और 93 की यहाँ पे बेचने का वैल्यू कितनी आई है, 651 वैल्यू आई है। तो एक यूनिट की वैल्यू यहाँ पे कितनी आई होगी, 651 अपॉन में यहाँ पे 93 आ जाएगी। ठीक है, ये एक यूनिट की वैल्यू है। तो निकालना क्या आपने, बोलता कि जब मैं उसको बेचूंगा तो मुझे सात परसेंट का प्रॉफिट होना चाहिए। तो ये सेवन परसेंट का प्रॉफिट है, ये आपको किसके ऊपर होगा, प्रॉफिट लॉस सीपी के ऊपर ही होगा। तो सेवन परसेंट का यहाँ पे इस बार प्रॉफिट के ऊपर बेचना है, तो सेवन परसेंट प्रॉफिट है तो मैं कितने की बेचूंगा, एक सौ सात की बेचूंगा। एक सौ सात की बेचनी है तो आंसर बता दो। एक, एक, एक की बेचूंगा तो six fifty one upon ninety three होता है, तो एक सौ सात की बेचनी है तो दोनों साइड किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वन ज़ीरो सेवन के साथ यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब ही यहाँ पे मेरा आंसर यहाँ पे निकल जाएगा आराम से। तो कैलकुलेशन तब आपकी होगी जब आपको टेबल्स आते होंगे। जैसे यहाँ पे यूनिट डिजिट कितना है, यहाँ पे वन है तो यहाँ पे थ्री है, तो थ्री के साथ क्या मल्टीप्लाई करूँ कि कोई किसी का लास्ट यूनिट वन बन जाए, तो मैंने इंटू सेवन कर दिया, इंटू सेवन कर दिया तो सात से ये पूरा पूरा कट गया यहाँ पे। ठीक है, नाइन्टी थ्री इंटू सेवन कितना होता है, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी वन होता है। ये आप करके देख लेना, मल्टीप्लाई करके आपका आंसर यहाँ पे सेवन से ही कटेगा। अब यहाँ पे सेवन है तो seven into one zero seven करना हो, सेवन सेवन जा कितना होता है, फोर्टी नाइन होता है यहाँ पे। तो लास्ट कोई यूनिट डिजिट नो बन रहा है यहाँ पे, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, ये तीनों ऑप्शन कैंसिल है, तो बचा कौन सा है यहाँ पे डी है, तो डी ही इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आपका टाइम सेव करने का तरीका आपको बता रहा हूँ। फिर नौ जीरो सौ जीरो हो जाता है तो ये चार कैरी हो जाते हैं, और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे चार कैरी हो गए यहाँ पे, और सेवन इंटू सेवन वन जाए कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा बेटा इस क्वेश्चन का। इतना क्लियर हो गया है ना, तो प्लीज़ यहाँ पे अगला क्वेश्चन आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर पक्का बताना, इसका आंसर, इसका कमेंट बॉक्स के अंदर आपने मुझे आंसर पक्का बताना है कि क्या इसका आंसर है। ऑप्शन आपके पास ये पड़े हुए हैं यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल सही क्वेश्चन है, आराम से निकालना। अगर ज़्यादा नहीं निकलेगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको बता दूंगा। और अगर आपको टाइप नंबर थ्री क्लियर नहीं हुई है तो आप मुझे यहाँ पे टेलीग्राम का जो लिंक है नीचे आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक उसका मिल जाएगा, तो प्लीज़ वहाँ पे आप जो जाके मुझे यहाँ पे मैसेज करना, या ये मेरा यहाँ पे, अ, टेलीग्राम का यहाँ पे पेज है JKSSB ADDA614, तो यहाँ पे आप मुझे पक्का मैसेज करना, मैं यहाँ पे आपको पूरा ये डिटेल के अंदर पढ़ा के बता दूंगा एक बार, ठीक है।
तो I hope कि आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को शेयर करना ना भूलें, और जो भी इस चैनल के ऊपर न्यू है उन सभी से यही रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्रेस द बेल आइकन। जितनी भी नोटिफिकेशन होगी वो आपको तभी आएगी जब आपने बेल आइकन को यहाँ पे क्लिक किया होगा, ठीक है। अगर कोई ऑफलाइन बैच के अंदर हमें ज्वाइन करना चाहता है तो यहाँ पे हम बॉर्डर के बटालियन बैच बैठा हुआ, आर्मी का बैच बैठा हुआ है, जीडी का बैच बैठा हुआ है एंड JUNIOR ASSISTANT का भी बैठा हुआ है यहाँ पे, और एमटीएस का भी हमारे इंस्टीट्यूट में बैच बैठा हुआ है। अगर कोई आना चाहता है तो वो यहाँ पे हमारा एड्रेस नीचे आपको मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ से आप हमारा कॉन्टैक्ट कर सकते हो। So thank you friends and have a nice day.